हे गाइस, कैसे हो सारे? यकीन करता हूँ कि अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको कुछ इस टाइप का cyan colour tone photo editing सिखाऊंगा बिल्कुल इजी स्टेप्स में। एंड गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको स्नैपसीड एप्लीकेशन की सहायता से कुछ इस टाइप का एडिटिंग सिखाऊंगा। सो उससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब करके एंड बेल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लीजिएगा। सो गाइस, सबसे पहले आपको जिस भी पिक्चर को कुछ इस टाइप में एडिट करनी है उसे आपको स्नैपसीड में शेयर कर लेनी है। एंड गाइस, स्नैपसीड में ओपन कर लेने के बाद गाइस सबसे पहले इसका आपको लाइट एडजस्टमेंट करनी होगी। सो जस्ट आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे आपको क्लिक करनी है। एंड उसके बाद गाइस जस्ट आपको ट्यून इमेज पे आपको क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे गाइस देख सकते हैं पिक्चर का थोड़ा ब्राइटनेस कम है। सो जस्ट मैं यहाँ से ब्राइटनेस को लगभग ट्वेंटी के अराउंड इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड यहाँ से जो यहाँ से हाईलाइट्स है जस्ट मैं इसे भी लगभग ट्वेंटी के अराउंड इंक्रीज़ कर लूँगा। एंड शैडो है इसे भी मैं लगभग फोर्टी के अराउंड इंक्रीज़ कर लेता हूँ। सो आप सब अपने पिक्चर के हिसाब से इसका लाइट एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। अभी आप सब देख सकते हैं बिफोर एंड आफ्टर। एंड कुछ इतना कर लेने के बाद गाइज फिर से आपको पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे गाइज आपको बहुत सारा ऑप्शंस दिखेगा। सो जस्ट आपको यहाँ से ब्लैक एंड वाइट वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे जस्ट आपको ब्राइट वाला सिलेक्ट करके एंड यहाँ से जो ब्राइटनेस है लगभग आपको लगभग पंद्रह परसेंट करनी है। एंड यहाँ से जो कॉन्ट्रास्ट है इसे भी लगभग आपको ट्वेंटी के राउंड कर लेनी है। एंड इतना कर लेने के बाद आपको नीचे से डन करनी है। एंड डन करने के बाद गाइस देख सकते हैं यहाँ से पूरा हमारा पिक्चर ब्लैक एंड वाइट हो चुका है। सो जस्ट इसे आपको केवल फेस से रिमूव करनी है। सो जस्ट ऊपर वाले आपको बटन पे क्लिक करनी है एंड व्यू एडिट्स एंड यहाँ से ब्लैक एंड वाइट पे क्लिक करके एंड पेंसिल वाले आइकॉन पे आपको क्लिक करनी है। एंड यहाँ से आपको इन्वर्ट करने के बाद गाइस जस्ट आपको पिक्चर को जूम करनी है। एंड यहाँ से केवल आपको यहाँ से फेस से एंड कपड़ा वगैरह से आपको कुछ इस टाइप से करके इरेज कर लेनी है। सो गाइस चलिए मैं यहाँ से जल्दी जल्दी से सभी को यहाँ से इरेज कर लेता हूँ। एंड गाइज अभी देख सकते हो मैंने यहाँ से पूरे अच्छी तरीके से इरेज कर दिया है। तो आपको भी थोड़ा टाइम देके अच्छे तरीके से इरेज कर लेनी है। एंड इरेज कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको यहाँ से नीचे से डन करनी है। एंड डन कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको ऊपर से बैक चले जाना है। एंड बैक जाने के बाद गाइज फिर से आपको यहाँ से पेंसिल वाले आइकॉन पे आपको क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे गाइज जस्ट आपको बहुत सारा ऑप्शन दिखेगा। सो जस्ट ऊपर से आपको थर्ड वाले बटन में कर्व्स का आपको बटन दिखेगा, जस्ट आपको इस पर क्लिक करनी है। एंड यहाँ पे गाइज जस्ट आपको रेड कलर को आपको सिलेक्ट करनी है। एंड यहाँ पे रेड कलर सिलेक्ट करने के बाद जस्ट इसे आपको पूरा डाउन कर देनी है, जस्ट आपको नीचे में कर देनी है। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको नीचे से डन कर लेनी है।
एंड इतना कर लेने के बाद फिर से आपको ये वाले बटन पे क्लिक करके एंड व्यू एडिट्स पे आपको क्लिक करनी है एंड कर्व पे क्लिक करके आपको पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है। एंड गाइज यहाँ से इन्वर्ट करके एंड फिर से जो यहाँ से जो भी यहाँ से फेस पे आ रहा एंड बॉडी पे आ रहा जस्ट उसे आपको थोड़ा टाइम दे के अच्छे से इरेज कर लेनी है। सो गाइज चलिए मैं इसे जल्दी जल्दी से इरेज कर लेता हूँ। एंड गाइज अभी देख सकते हो मैंने यहाँ से बहुत ही अच्छे तरीके से यहाँ से इरेज कर दिया है। एंड गाइज जस्ट आपको यहाँ से इरेज कर लेने के बाद आपको नीचे से डन करनी है। एंड आप सब थोड़ा टाइम देके एंड सभी फेस से अच्छे से रिमूव कर लीजिएगा। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज अभी देख सकते हैं फेस पे थोड़ा यहाँ से हमारा पीला पीला कलर आ रहा। सो जस्ट उसके लिए आपको पेंसिल वाले आइकॉन पे क्लिक करनी है एंड यहाँ से सिलेक्टिव टूल पे आपको क्लिक करके एंड जस्ट आपको यहाँ से फेस को सिलेक्ट करके एंड दोनों उंगली से आपको पिंच करके एंड यहाँ से सैचुरेशन को आपको डाउन कर लेनी है। लगभग मैं पंद्रह परसेंट सैचुरेशन कम कर लूँगा एंड ब्राइटनेस आप अपने हिसाब से इंक्रीज़ कर सकते हैं, आपको जितना चाहिए। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज और भी जो आपका जो है यहाँ से स्किन डार्क वगैरह है जस्ट उस पर आप सब यहाँ से ब्राइटनेस वगैरह इंक्रीज़ कर सकते हैं। एंड इतना कर लेने के बाद गाइज जस्ट आपको नीचे से डन कर लेनी है। एंड अभी आप सब देख सकते हैं यहाँ से बिफोर एंड आफ्टर हमारा पिक्चर यहाँ से पूरी तरीके से सियन कलर टोन में यहाँ से एडिट हो चुका है। सो जस्ट गाइज मैं यहाँ से अपने पिक्चर को गैलरी में सेव कर लेता हूँ। एंड गाइज आप सब कुछ इस टाइप से करके आप बहुत ही इजी स्टेप्स में स्नैपसीड एप्लीकेशन की सहायता से cyan colour tone photo editing कर सकते हैं। एंड गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही। सो यकीन करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो आप वीडियो को जरूर से लाइक कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एंड मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय।